सब्सक्राइब हाँ पुत्र क्या कहा था तुमने कि इस लोस्तम में तेरा विश्णु है यदि इस लोस्तम में तेरा विश्णु है तो जा गले लग इसके जा आगे वर्दुष्ट अपने विश्णु का आलिंगंकार जा जो आग्या पिताशी आपका आशिर्वात चाहिए ओम नमू भग्वती वासु देवाया ओम नमू ओम नमू ओम नमू भग्वती वासु देवाया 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 मैं अपने विश्रू की गले लग गया पिता श्री दूर्थ कप्ती अवश्य तेरे पास माया वी शक्तियां है जिसकी सहाइता से तुन्हें इस लोस्तम को ठंडा कर दिया जनको बांदो इसे इसी खंबे से आज मैं इसके प्राण लेकर ही दम लूगा बांदो इसे अम नमो भग्वति वासुदि वाया ओम नमो भग्वति वासुदि वाया ओम नमो भग्वति वासुदि वाया तो, झाज देजल, दूचिए नमो भग्वति वाय अदो रहारे, वेधि Caesar ओम नमों भग्वते वासुदेवाय याज अब तुझे कोई नहीं बचा सकता है तेरों विश्णू भी नहीं कर ले अपने विश्णू का मन भर के स्मरण कर ले यदि तेरे पथना मसार इस स्थम में विश्णू है तुझे कि वह बाहर निकलकर तुझे दर्शन दे और तेरे वग्द का धिश्ण भी देखे अब तुझे देखे नहीं बचेगा अब तुझे देखे नहीं बचेगा राग् मुझे का और याग्फ यदिए वाग्फ देखे तुझे दुझेगा झाल को ढाल कशुए उब टुएज़ झाल देख। कि अुछ दो जुछ अजय है कि अपिए एफ नहा है यह जो, अजय है यह जो जुछ पी जुछ खुछ जो जुछ भाप जुछ रहे हैं आपके जुछ अजय है। झाले कि आप एंट है कि एंथ है आप एंब कि आपुबार्पाव दिए एंगर उनने अगर हैं प्रुद थे हैं। श्रुडोंर एंट सल प्रुड़ तुम प्रुड़ से उनना है झाल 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 प्श। झाल कि घचते था जा गुए में पामें यूए जबाएगा हैं इस चाहिए जाएगार। कर दो, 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 क आपके बतार दुट। खिरहें कि बतार थाद हुट। जब जढ ची सती तार दुट। आपके प्रुट। आपके प्रत्रा कि आपके प्रोप। चरो जरा हुआ चल्द हो जरे चल्द анयगी भाष मैं तेरी मृत्य हूँ दोर्थ , तिरा काल नई , यह नहीं मर सकता , मैं भगवान ही रण कशिesin हूँ मैं नहीं मर सकता क्यों नहीं मर सकता दुष्ट ? क्या तूने किसी माता के कशन रहीं दिया ? प्रम्म जिने मुझे बर्दान दिया है क्या बर्दान दिया है recipes , कि ना मैं दिन में मर सकता हूं नारात्री में तो देख दुष्ट इस समय ना दिन है ना रात्री ये संध्याकाल की बेला है मैं घर के भीतर मर सकता हूं ना घर के बाहर तू ना घर के भीतर है ना घर के बाहर तू इस समय चोखट पर है कि न में धर्टी पर मर सकता हूं आकाश में ब्रह्म्हा ने सत्य कहा था देख तु इस समय ना धर्टी पर है ना आकाश में तू धर्टी और आकाश के मध्या मेरी कोद में है और क्या कहा था भाग्य विदाता ने उन्हें कहा था कि ना मुझे पशु मानेगा ना मानौ मैं आधानर और आधास से मेरा नाम नर्से है और क्या कहा था कि मेरे हाथों में ना कोई अस्त्र है ना श्यस्त्र मैं अपने नखों से तेरा उदर जीर का तेरा वद्ध करने जा रहा हूं अरे बचों अरे बचों तेरा अंत निकटा चुका है मूठ तू बच जाता तो एक ऐसी परमपरा का जन्म होता जो समर्थ स्रिष्टी के लिए अनर्थकारी सिध होती विदा जन्म दाता है यदि वहीं अपने पुत्र का वद्ध करने लग जाए तो स्रिष्टी का क्या बचरा कर वहीं टाने हुआना है पापी महापापी अधर्मी तूने मेरे भक्तों संतों महात्माओं और सत्य के पथ के पथिकों का जीवन संकट में डाल दिया था मेरी ही इच्छा से प्रालाद जैसे भक्त का जन असुरकुल में हुआ ता कि तेरे अभिमान को तेरा ही रक्त ललकारे और संसार को ये ज्ञान भी हो कि असुरों में भी महापुरुशों का जन संभव है हे नराधम तुने ब्रह्मा से छल द्वारा एक वर्दान क्या मांग लिया तुने वास्तों में ये समझ लिया के तुझे मृत्तु से मुक्ति मिल गई मूर्ख परमेश्वर के अतिरिक जन्म और मृत्तु के चक्र से कोई मुक्त नहीं है तेरे मन में ये भ्रम समा गया के तुझे स्रेष्ट है तुझे सर्वशक्ति मान है हे दुर्बुध्धी हे दुर्मते केवल इश्वर स्रेष्ट है इश्वर केवल इश्वर सर्व शक्तिमान है केवल इश्वर सर्व शक्तिमान है शान्त हो जाए है विश्वेश्वर सान्त हो जाए नहीं आज संसार को ये ग्यात हो जाना चाहिए ये परमेश्वर की शक्ति को ललकारने वालों का क्या परिणाम होता है हे जनार्दन, हे लक्ष्णी पती, दुष्ठ हरंड कश्यबू अपने परिणाम को पहुँच गया है अब अपना क्रोध रोक लीजिए नहीं, अभिमानियों को ये ग्यात हो जाना चाहिए कि उनका अभिमानी सिर किस प्रकार पैरोतले रौदा जाता है हे वासुदेव, आपने न्याय कर दिया है हे रणने कश्यबू के शरीर के साथ उसका अभिमान भी ठंडा पड़ चुका है अब अपने प्रकोप को समेख लीजिए नहीं तो समस्त रिष्टी उसकी चपेट में आ जाई इस पापी ने स्वयम को इश्वर कहा था स्वयम को सर्वशक्ती मान कहा था मेरे भक्तों को कश्ट दिया था देख ले, आज समस्त संसार देख ले कि स्वयम को इश्वर कहने वाले, स्वयम को सर्वशक्ती मान मालने वाले किस प्रकार धूल में मिला दिये जाते हैं देख किस तर r A मैं जानती हूँ जब मानव्तापे कोई संक्ट आता है जब कोई आपके भक्तों को सताता है तब आपके मनमे क्रोध का जवार्ण पर फी格 परनतो है सर्वेश्वर आपके भक्तों के शत्रूप को आपने अपने हाथों से मारा है अब तो आप शांत हो जाईए कैसे शांत हो जाओं अधर्म को कैसे जहन करूं अधर्म मेरे समक्ष मृत पड़ा है और अधर्म को तो मैं मृतिक रूब में भी नहीं दे सकता कि अधर्म को पुत्र इनके क्रोध का कारण है तुम्हारा कश्ट किवल तुम ही इनके क्रोध को शांत करा सकते हो यह इनका क्रोध शांत नहीं हुआ तो प्रल्य आ जाएगी तादी स्रिष्टी संकट में पड़ जाएगी आओ पुत्र हे मेरे वासुदे मेरी विष्णी मेरे मन में जहनमी से आपकी चोचबी बसी है वह बड़ी सुन्दर बड़ी कोमल बड़ी मन मोहक है मैंने हर पल उसी चबी को पुजा है हे जगदीश्वर मुझे अपके इस विक्राय रूप से डर लग रहा है मैं जानता हूँ आपके करोट का कारण है मुझे दी जाने वाली यात्ना है मुझे पहुचा है जाने वाला कर्ष्ट उन यात्ना और कर्ष्ट का आपकी कुर्पा से अंथ हो चुका है हे वासुदे विश्वास कीजे मैंने अपके अपने भाई अनलाद और गुर्जन शोंडर अमर की जिवन की विक्षा अवर्ष्य मांगी थी परन्तु पिताश्य की जिवन की विक्षा करदापी नहीं मांगोंगा वे आपके बहरी थे अतनी न्याय कर दिया आप आप शांत हो जाईए और मुझे अपना वह मदोरुद दिखा दीजे जो मेरे मन में बसा हुआ है ही वासुदे मेरी विंती सुन लीजे मेरी प्रात्मा स्विकार कर लीजे तुम धन्य हो पुत्र तुम धन्य हो तुम असुरों के बीच भक्ति की सुगंध पहलाई तुमने दानवता के अंधकार में सत्य का दीव जलाया तुमने असभ्यता की इस कीचड में सभ्यता का कमल खिलाया तुमने इतनी छोटी आयू में मेरी राह में इतने सारे कष्ट सहे परंतु अपने धैरे का साथ नहीं छोड़ा तुमने सब को यह दिखा दिया कि एक गुरु कैसा हो, शिष्य कैसा हो, शिक्षा कैसी हो मैं तुमसे अत्यांत प्रसन्न हो पुत्र प्रलाद, अत्यांत प्रसन्न हो तुम मेरे परम भक्तों में गिने जाओगे जब तक ये समस्त संसार रहेगा, कोई भी तुम्हारा नाम कदाभी नहीं भूल पाएगा जब तक ये समस्त संसार रहेगा